हेलो दोस्तों स्वागत आपका Friend Study सरकील चेनल में और दोस्तों आज की इस वीडियों में हम बात करेंगे O-Level और Triple C के डिगरी के बारे में क्या अंतर है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो O-Level और Triple C के डिगरी में कन्फ्यूजन बना रहता है और यह अक्सर सोचते हैं कि ओ लेवल करूं या फिर त्रिपल सी करूं तो इसके बारे में आपको बताया जाएगा इस वीडियो में यदि आपने चैनल पर पहले बार विजिट किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे आपको गौर लेवल में कौन सबसे अच्छा है तो दोस्तों यदि आप थोड़ा सा भी केम्पूटर नॉलेज रखते हैं तो इसके बारे में आपको जानना चाहिए कि त्रिपल सी और लेवल क्या है और कौन इसमें से अच्छा है और जैसा कि गवर्मेंट जॉब की तयारी करते हैं तो अब फिलहाल में आरो यारो का फार्म फिलब किया जा रहा है तो उसमें भी आप और लेवल या फिर द्रिपल सी हो तो वही लोग इसके लिए ऐलिजबल होंगे फिर यूपी पीसल की रिकूर्टमेंट आती है उसके लिए भी ओलेवल की डिमांड की जाती है उसके साथ ही दोस्तों UPPSC की जो ARO की recruitment होती है उसमें भी O level का demand होता है तो दोस्तों O level देखिए एक साल का course है यदि आप इसे complete करना चाहें तो 6 महीने में भी complete कर सकते हैं और जो CCC की जो degree होती है ये केवल मान कर चलिए कि आप 3 महीने के अंदर ही इसे प्राप्त कर सकते हैं और करना क्या ह केवल आपको farm को fill up करना है और एक book आती है CCC और इसका जैसा कि full farm जो है course on computer concept होता है और जैसा कि basic जो knowledge होती है computer से related जैसे कि MS office क्या है और इस पे यहां पे कैलिब्री क्या होता है बोल्ड कैसे लिखा जाता है copy paste यह सारी चीजें computer start कैसे होता है किस बटन से restart होता है कौन से function यह सारी चीजें जो भी student laptop पी आफी computer चलाते होंगे उसी तरह की जानकारी चाहिए लेकिन वर्तमान टाइम में जैसा कि दोस्तों competition के चेतर में अब इसके जो questions बना जा रहे हैं तो इससे कैसे पास करेंगे क्योंकि एक बार में कई student जो है पास ही नहीं हो पा रहे हैं इसमें true false matching word इस तरह के questions पूछे जाते हैं और हाला कि objective टाप के questions आते हैं इसमें written नहीं होता है तो triple C के लिए तयारी के लिए आपको एक book आती है computer on course on computer concept दोस्तों मैं उसका आपको बुक का फोटो दिखाना चाहूंगा यदि आप अभी triple C की डिग्री नहीं लिए हैं और triple C सोच रहा है करने के लिए तो यहां पे आप देख सकते हैं दोस्तों यह उसका पिक है और यहां पे देख रहा है कुर्स on computer concepts और हिंदी इंग्लिस दोनों लेंगज में होता है और इसमें आपको इतने multiple choice question मिल जाएंगे जिस पे आप प्रैक्टिस करेंगे लेकिन उससे पहले आपको इसके जो भी बेसिक हैं जैसे इंट्रोड़क्शन टू केंप्यूटर फिक ग्राफिकल यूजर इंटर निकाल लेते थे लेकिन इस टाइम जो है इस्टूरेंट कंफ्यूजन में पढ़ जा रहा है क्योंकि थोड़ा सा भी घूमा दे जा रहा है तो काफी टफ हो जा रहा है ऐसे बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट है जो त्रबल सी का एक्जाम दिये हैं इस बार और बताय जा रहा है तो यह दोस्तों तीन महीने के अंदर आप इस डिगरी को राप्त कर सकते हैं पहले मन्त में जैसे के स्टार्टेंग में यह मालीजे सेतंबर मार्चल लाया तो इसमें आप 13 तारी को फॉर्म फिलप करते हैं तो फिर आपको एक से डेड़ महीने बाद एक्जाम करवा लि यह अनिवार कर दिया गया और यह करना कहां से है निलिट्स होता है तो दोस्तों यह एक सरकारी संस्ता है वहीं से होता है कहीं पे भी आप प्राइवेट इंस्टिूट से नहीं कर सकते हैं और दोस्तों यदि आपको लगता है कि नहीं बुक से नहीं किसी इंस्टिूट के म निकाल सकते हैं इस exam को और एक से डेड़ी महीने में आपको अच्छे तरह से CCC के बारे में सिखा दिया जाएगा पढ़ा दिया जाएगा बात करेंगे दोस्तों ओ लेवल की तो ओ लेवल इससे बहतर है CCC से बैतार है और इसमें जो है आपको बड़े अस्तर पे तयारी करनी पड़ती है यानि कि इसके हर एक टॉपिक को जो भी सब्जेक्ट होता है उसको चूज करना पड़ता है और जब आप इसके फार्म को फिलप करेंगे तो यह सारी चानकारी आपको मिल जाएगी लेकिन यदि आप डिगरी में दोनों में अच्छा किसे मानते हैं तो ओ लेवल क्यों कि यह एक साल का है अब कई स्टूटेंट ऐसे भी होते हैं जो एक एई पार्म को फिलप भी कर देते हैं सारे सब्जेक्ट को और छे माईने में जैसे कि जनौरी में यदि आप अक्टूबर वाला फार्म भर रहा है तो आपका जनौरी में पेपर हो जाता है तो वहां से आप एक्जाम को दे लेते हैं क्योंकि पहले से पर्परेशन करते हैं और यदि आपको लगता है नहीं आप एक साल में इस्टूट के माध्यम से जूड़ करना चाहते हैं तो वहां से भी आप कर सकते हैं तो लिवल ही सबसे बेतर है और यदि आपको आपके पास है तो तिरपल सी आप देंगे और जरूरत नहीं पढ़ते है तो इसके समकच मागे या फिर तिरपल सी मांगा है तो इसके समकच मागा तो लेवल इससे हाई है जायए जायए से बात हो आप च्छ डिग्री को लगा सकते हैं आपको बता दिया कि यह दो तीन महीने में कर सकते हैं और लेवल जो एक साल का अलगबग कोर्स और बेन फिट आपको बताए दिए कि जो भी कोर्मेंट जॉब हैं उसमें इसके डिमांड होती है और यदि आप दोस्तों तिरपल सी डिगरी है ओ लेवल नहीं है या फिर ओले वाला तिरपल सी नहीं है तो ओ तिरपल सी नहीं है तो काम चल जाएगा क्योंक कि दो तीन सब्जेक्ट ऐसे हैं जिनको आप बुक से पढ़के निकाल सकते हैं लेकिन जब प्रोग्रामिंग की बात आती है तो उसे आपको सीखना पड़ता है तो उस तीज को चाहे आपके सी लैंग्विज हो या फिर जावा हो या फिर आपके पाइथन के जो भी सब्जेक है आप अच्छे पोस्ट पर नौकरी कर सकते हैं तो दोस्तों यदि आप तक आप लोगों ने त्रिपल से या फिर अभी तक नहीं किया है तो आप लोग कर लें और इससे रिलेटेट कोई भी कंफूजन बना है कि कैसे एक्जाम कौलिफाई करेंगे या फिर घर बैठे आप तैयारी कर सकते हैं लेकिन यदि आप लेवल करना चाहते हैं तो किसी संस्था के संस्था से जुड़कर इस लेवल को कर सकते हैं या फिर आप उसके लिए ऑनलाइन कोर्स भी पर्चेश कर सकते हैं या फिर यूट्यूब के माध्दम से भी सिख सकते हैं लेकिन दोस्त के बारे में बहुत सारी चीज़े हैं यदि आपके डाउट होंगे तो आप पूछिएगा उसके बारे में अलग से वीडियो बना दिया जाएगा मिलते हैं किसी नए अबड़े सार तब तक अपना ख्याल लाकें टेक केर बाए बाए